नमस्कार। पाकिस्तान की एक और बेइज्जती हुई। बेइज्जती क्या हुई, मतलब पाकिस्तान को अपनी औकात दिखी कि इंटरनेशनल अरीना पे वो कितना अ, अकेला पड़ा है। उसका आ, सबसे अच्छा गाजी Ertugul वाला दोस्त तुर्की, उसने ए टी ए के यानी कि T one twenty nine A T A के हेलीकॉप्टर जो कि उसे अ, तुर्की को पाकिस्तान को देने थे, वो डील तो फाइनलाइज नहीं हो पाई। वो इतनी डिले कर दी गई तुर्की की तरफ से कि पाकिस्तान ने खुद ही उसको कैंसिल कर दिया। लेकिन ये हेलीकॉप्टर फिलीपींस को दे दिए गए। फिलीपींस को अभी दो हेलीकॉप्टर दिए हैं, छः हेलीकॉप्टर्स की डील है और ये <clears throat> दो हेलीकॉप्टर अभी नौ तारीख को वहाँ पहुँचे। करीब फिलीपींस के साथ उनकी 280 मिलियन Dollars की डील है छः हेलीकॉप्टर्स की। और ये क्यों नहीं दिए गए पाकिस्तान को, उसका रीज़न है। उसका रीज़न ये है कि वेस्टर्न वर्ल्ड, अमेरिका नहीं चाहता कि कोई भी, इस हेलीकॉप्टर में अमेरिकन टेक्नोलॉजी लगी हुई है, इंजन लगा है अमेरिका की हनीवेल कंपनी ने और ब्रिटिश रोल्स रॉयस ने जो बनाया, उन्होंने उसका जो क्लियरेंस था रोक के रखा और वो अमेरिका नहीं चाहता कि पाकिस्तान के पास कोई ऐसी चीज़ जाए जिससे कि वो इंडिया पे आराम से हमला कर सके, क्योंकि Pakistan China coordination, Pakistan China दोस्ती बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। ये भी एक रीज़न है, रीज़न तो बहुत सारे होते हैं, रीज़न एक ये था उसमें से। और अ, इन्होंने क्या किया कि हम कोशिश की कि मिल जाए, बेइज्जती तो हुई, इंटरनेशनल लेवल पे हुई, पाकिस्तान अपनी आवाम को क्या बताए, अपनी अपने पब्लिक को क्या बताए। तो उन्होंने एक वीडियो रिलीज़ किया एयरफोर्स का, जिसमें तुर्की के बरख्तियार ड्रोन दिखा दिए कि हमारे पास तुर्की के ड्रोन आ गए हैं। खैर ये भी एक बड़ी खबर है कि तुर्की के ड्रोन उनके पास पहुंच चुके हैं, लेकिन क्या ये बेइज्जती बचा के काम हो जाएगा? आपको अब आ, कोई हेलीकॉप्टर देने के लिए तैयार नहीं है, कोई आपको डिफेंस गनशिप्स देने के लिए तैयार नहीं है, आपको सारा माल चाइना से ख़रीदना पड़ रहा है। तो ऐसे में पाकिस्तान क्या करे? पाकिस्तान क्या चाह रहा था? Pakistan A H one F Cobra gunships को रिप्लेस करना चाह रहा था, तो ये टी वन ट्वेंटी नाइन से, और आ, क्योंकि वो पुराने हो चुके हैं, लेकिन अपने सबसे अच्छे दोस्त ने ही उनको ये हेलीकॉप्टर देने से मना कर दिया। वो गाजी Ertugul की दोस्ती सिर्फ टीवी सीरियल्स तक सीमित रह गई है, ये तो बिल्कुल क्लियर है। अगर ऐसा नहीं होता कि टीवी सीरियल तक सीमित नहीं थी तो ये गनशिप तो बड़े आराम से मिल जाती ना, नहीं मिली। साथ में जो अमेरिका का कंसर्न है कि भाई ये इंडिया के खिलाफ यूज़ कर सकते हैं, ये कंसर्न क्यों आया एट फर्स्ट इंस्टेंस? ये कंसर्न इसलिए आया क्योंकि उनके पास कॉन्क्रीट एविडेंस है जो कि वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। उनके पास कॉन्क्रीट एविडेंस है कि एफ सिक्सटीन इंडिया के खिलाफ यूज़ किया गया था, जिसे जिसे इंडिया ने मार गिराया है। वरना ये शक दिमाग में आता ही नहीं। एक कंट्री ने खुद ने एफ सिक्सटीन दिए हुए हैं जो कि इंडिया के खिलाफ यूज़ नहीं हो रहे हैं according to Pakistan and America.
तो उसको कॉन्फिडेंस होना चाहिए था कि ये भी दिया जाएगा तो इंडिया उनसे अगर परमिशन ले ली जाए, अगर उनको बोल दिया जाए, ऐसा रिटर्न में ले लिया जाए कि इंडिया के खिलाफ यूज़ नहीं होगा, तो वो क्यों यूज़ होगा? पाकिस्तान तो अपनी बात पे अड़ा रहता है, लेकिन नहीं, पाकिस्तान पे अब ट्रस्ट नहीं कर रहा अमेरिका। ये एक और चीज़ प्रूव करती है कि एफ सिक्सटीन यूज़ हुआ था और अमेरिका बिल्कुल ट्रस्ट नहीं कर रहा है। इसके साथ साथ ये जो ये जो हेलीकॉप्टर है, बड़ा काबिल हेलीकॉप्टर, इसमें कोई शक नहीं। ये आठ air to air Stinger missiles लगा सकता है, सेवेंटी एम एम रॉकेट और 500 एम्यूनिशन कैपेसिटीज़ हैं, इसमें बहुत सारे तरीके के रडार्स लगे हुए हैं। बहुत ही एडवांस्ड हेलीकॉप्टर है और इस हेलीकॉप्टर की डिमांड भी हाई है। फिलीपींस ने लिया है और भी कई ले रहे हैं। अटैक कैपेसिटी बहुत हाई है। इंडिया को पहले ही अपाचे मिला हुआ है और अपाचे की टक्कर में वो चाह रहे थे कि उनको बरख्तियार मिल जाए, सॉरी ये हेलीकॉप्टर मिल जाए, बरख्तियार तो मिल गया, ये ए टी ए के हेलीकॉप्टर मिल जाए, लेकिन मिला नहीं। अमेरिका, यूके दोनों का रुझान कहाँ है ये बहुत क्लियर है। और ये डील अभी नहीं ख़त्म हुई है, ये डील जनवरी में पाकिस्तान के जो D G I S P R है उन्होंने बोला कि हम इस डील को कैंसिल कर रहे हैं, जनवरी में बोला था। उससे पहले से ये डील डिले होती जा रही थी। क्यों डिले हो रही थी? इसीलिए डिले हो रही थी कि अमेरिका नहीं चाह रहा था, अमेरिका को दिख रहा था कि पाकिस्तान किस साइड जा रहा है, चाइना की गोदी में जाके बैठ रहा है, तो गोद में बैठ रहा है चाइना की, तो आप गोद से लीजिए। और दूसरी चीज़, तालिबान को जो सपोर्ट था वो भी क्लियर दिख रहा था, तो पाकिस्तान को ऐसे भी हेल्प नहीं की जा सकती थी। पाकिस्तान ने दुश्मनी सबसे ले ली है पूरी दुनिया में। अब पाकिस्तान अपना स्टैंड अब भी चेंज करने के मूड में नहीं है। खैर अभी तो बहरहाल imran khan अपनी अपनी क्या बोलते हैं उसे कुर्सी बचाने में लगे हैं और एक आईएसआई चीफ और आर्मी चीफ का एक दौरा यानी कि विज़िट होनी थी अमेरिका, ऐसी खबरें हैं। ये भी पता लग रहा है कि वो वहाँ जाकर के माफ़ी वाफ़ी मांगेंगे, पता नहीं क्या करेंगे। D G I S P R से अगर ये जब ये क्वेश्चन पूछा गया कि ये कब हो रहा है, तो उन्होंने बोला मेरे पास ऐसा कोई शेड्यूल नहीं है। तो अगर उन्होंने ये बोला है कि मेरे पास ऐसा कोई प्लान नहीं है, इसका मतलब उन्होंने डिनाई नहीं किया कि भैया ऐसा कोई विज़िट हम करने के मूड में नहीं है, ये हमारी कोई प्लानिंग नहीं है। क्यों? क्योंकि आर्मी चीफ की विज़िट है, कोई डिप्लोमेटिक विज़िट नहीं है, कोई पॉलिटिकल विज़िट नहीं है। अगर आर्मी चीफ और आईएसआई के चीफ जा रहे हैं तो ये विज़िट कोई इम्पोर्टेंट ही होगी या कोई डिफेंस रिलेशंस में विज़िट होगी। पॉलिटिकल मैटर्स पे तो डिस्कशन नहीं करने जा रहे होंगे। तो इसके बारे में इसको सीधे सीधे डिनाई किया जा सकता था कि हम ऐसी कोई विज़िट नहीं कर रहे हैं अभी, लेकिन उन्होंने बोला शेड्यूल नहीं है। इसका मतलब कहीं ना कहीं बीच का रास्ता या सेफ रास्ता निकाल के वो भाग गए। उन्होंने ना हाँ किया ना ना। तो ये अलग थलग पड़े पाकिस्तान को। अब ये नो कॉन्फिडेंस मूव का मामला क्लियर हो, उसके बाद पता चलेगा कि किस लेवल पर पाकिस्तान अकेला पड़ चुका है। इसी के साथ एक और खबर के फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।